दोस्तों, HIMGUARD ELECTRONICS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे एक दोस्त ने पूछा कि सर, अगर हमने रिपेयर का काम शुरू करना हो weighing scale के, तो उसके लिए लाइसेंस कैसे अप्लाई करते हैं लाइसेंस के लिए, और क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं, कितनी पेमेंट डिपॉजिट होती है फ़ीस के तौर पर, और फॉर्म में कौन-कौन सी इन्फॉर्मेशन देनी होती है। तो सबसे पहले हम जो वेबसाइट है गवर्नमेंट की वो खोलते हैं। अलग-अलग जगह अलग-अलग होती है। जैसे पंजाब की वेबसाइट है लीगल मेट्रोलॉजी पंजाब, तो इसमें हम जब इस वेबसाइट को खोलते हैं वहाँ ऑप्शन आती है apply for new repairer licence weight and measures, तो इसको आपने क्लिक करना है। क्लिक करने से पहले कुछ डॉक्यूमेंट्स आपने अपने पास रखने हैं जो इंफॉर्मेशन नेक्स्ट ओपन होगा पेज उसमें भरनी है। नंबर एक, फिलिंग एप्लीकेशंस, इसमें आपने आपका GST number, trade licence, address, repair, photo और साइन अपलोड करने हैं। जब ये कंप्लीट हो जाता है, इसके अलावा इसमें आपने कितने एम्प्लॉयज़ रखने हैं, कितने स्किल्ड है, अनस्किल्ड हैं, आपकी क्वालिफिकेशंस क्या है, ये सारी इन्फॉर्मेशन इस फॉर्म में भरी जाती है। उससे नेक्स्ट आ जाता है अपलोड डॉक्यूमेंट, तो सारे आईडी प्रूफ आपने प्लस वर्किंग एक्सपीरियंस ये सारे इसमें आपने फिल करने हैं। और जितने भी आपने डॉक्यूमेंट अपलोड किए होते हैं उसकी एक हार्ड कॉपी आपने फाइल में लगा कर रखनी है। हर फाइल के सिंगल पेज पे आपने साइन और स्टैंप लगानी है। और इसके अलावा आपने, अ, बिल की कॉपी, टेलीफोन की कॉपी, आधार कार्ड की और क्वालिफिकेशंस की, अगर आपने कांटे का काम पहले करते हो उसका एक्सपीरियंस, ये सारी चीज़ें मेंशन करनी होती है। और साथ में फ़ीस भरने के बाद जब आपकी रिसिप्ट आ जाती है तो आपकी जो है काम शुरू हो जाता है। उसके बाद हार्ड फाइल जो होती है वो इंस्पेक्टर इंस्पेक्शन के तौर पर आपके शॉप पे आता है, उसको देखता है, आपका वर्किंग एरिया देखता है कि आपके पास है या नहीं, टूल्स कितने हैं और इसके अलावा वेट कितने हैं सेटिंग करने के लिए कांटों की, ये सारी चीज़ें तमाम देखी जाती है। उसके बाद आपका लाइसेंस आपको इशू कर दिया जाता है। नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रैक्टिकली अपलोड कर कर दिखाऊंगा। Thank you.